डियर स्टूडेंट्स, हम देख रहे हैं Set-2 Chemistry का इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों के लिए। आपके बहुत कमेंट कम आ रहे हैं, अगर कमेंट आपके इसी तरह से कम आए तो सॉल्यूशन इसी तरह से लेट मिलेंगे। तो मैक्सिमम कमेंट करिए, अपने दोस्तों को रेफर करिए ताकि वो कमेंट करें। लाइक कीजिए, अभी के अभी लाइक कीजिए, आप भूल जाते हैं लाइक करना, तो ये सब चीज़ें जो है बहुत ज़रूरी होती है हमारे मोटिवेशन के लिए, और हमें पता भी चलना चाहिए कि आप लोगों को कितनी आवश्यकता है, ताकि कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करें और हमें उससे पता चल जाता है कि आपको वाकई में इसकी आवश्यकता है। सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट मेरे पास कमेंट आया था टेंथ क्लास का इंग्लिश का, तो पाँचों सेट एक साथ सॉल्व कर दिए गए। इसी तरह अब संस्कृत का आ रहा है, और इससे पहले आपका जो है अकाउंट्स का आया था, तो अकाउंट्स के भी मैंने तीन सेट कर दिए, और अकाउंट्स के और बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं, चौथा सेट भी मैं कर दूंगा। तो इस तरह से आप कमेंट जब करेंगे ना, ऑटोमेटिक आप अपने दोस्तों को रेफर करिए, ऑटोमेटिक कमेंट करने के लिए बोलिए, कमेंट होगा और तुरंत आपका जो है, आज आप लोग जैसे मिलकर के पचास सौ दो सौ लोग कमेंट कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली उसके लिए हम जो है आपका सॉल्यूशन को कंप्लीट करा देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। What is the unit of rate constant of a zero order reaction? तो सभी को पता होगा zero order reaction mole per litre per second होता है, ठीक है, मोल पर लीटर पर सेकंड हिंदी में इस तरह से लिखोगे आप। अधिशोषण को परिभाषित कीजिए, और मैंने जितने भी सॉल्यूशंस बनाए हैं बहुत ही नॉर्मल तरीके से बनाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अधिशोषण क्या होता है, ए, किसी गैस, द्रव या घुले हुए ठोस के परमाणुओं, आयनों जे और जीवाणुओं या अणुओं का किसी सतह से चिपकना अधिशोषण कहलाता है, ठीक है। द एब, तो इसमें हम लिख सकते हैं adsorption is the phenomena of attracting and retaining molecules of a substance on the surface of a liquid or solid, ठीक है। इस तरह से आप लिखोगे, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, पूरा आंसर का नंबर आपको मिलेगा। नेक्स्ट जो है आपका थर्ड क्वेश्चन इसमें आया, what is the coordination number of platinum. Platinum में कोऑर्डिनेशन, तो देखिए यहाँ पर आप सबसे पहले जब भी आप इसमें कोऑर्डिनेशन नंबर निकालेंगे तो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर कौन कौन से हैं एलिमेंट, और एलिमेंट को देखिए, देखिए यहाँ पे एन एच थ्री जो है आपका दो है, सी एल एक है और एन ओ टू एक ही है, ठीक है। तो ये आपका एक दो तो ये हो गए, सी एल एक हो गया तीन और एन ओ टू एक हो गया चार, तो टोटल चार है कोऑर्डिनेशन नंबर इसमें। इसके बाद में जो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, आईयूपीएसी नेम आपको बताना है। तो इस संरचना का जो है आप इसको ब्रेक करके आपको आई, मैंने कई बार बोला है कि आईयूपीएसी नेम सीखिए, नहीं सीखना अगर आपने अभी तक नहीं सीखा है तो इसका आंसर जो है आप नहीं दे पाएंगे, ठीक है। तो सीखिए, और इनके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिंक के अंदर आपकी क्लास की लिंक डाली गई है। आपको हज़ार बार बोला जाता है कि आपके लिए लिंक बनाई गई, एक ही लिंक है केवल, उस लिंक को खोलोगे आपके जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, चाहे वो बायोलॉजी हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ हो, सब जो जो सॉल्यूशंस बन चुके हैं और जो जो बनाए जा रहे हैं उसी लिंक में मिलेंगे। केवल एक ही लिंक में हमेशा जो जो वीडियो बनते हैं वो वहाँ डाले जाते हैं। तो ट्वेल्थ क्लास की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। अगर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, बहुत से बच्चे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलना नहीं जानते हैं, तो मैं बता देता हूँ, यहाँ पर ध्यान देना। अभी आप जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो के नीचे इस वीडियो का नाम लिखा हुआ है काले कलर में, ध्यान से देखो, वीडियो के नीचे काले कलर में पूरा इसका डिटेल लिखा हुआ है कि क्या ये वीडियो किस लिए है। तो वहाँ लिखा होगा Model paper 2022 JAC chemistry solution, इस तरह से पूरा लिखा होगा। तो उस पे टच करिए, एक बार उंगली से टच करेंगे तो नीचे की तरफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाता है। अब उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में केवल आपको जाकर के अपनी प्लेलिस्ट पे टच करना है जो कि ब्लू कलर की लिंक है, बस उसको खोलते ही आपके सामने पूरे वीडियो लाइन से आ जाएंगे। अब आपको क्या देखना है क्या नहीं देखना वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो आईयूपीसी नेम जो हो जाएगा इसका, मॉलिक्यूलर फार्मूला जो होता है इसका C seven H twelve O two होता है, ठीक है। और इसको जब हम आप आईयूपीसी नेम लिखेंगे तो four hydroxy five methyl hexanal है, हेक्सानल, ठीक है। तो ये आपका जो है सॉल्यूशन हुआ इसका। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, give an example of aldohexose. तो एल्डोहेक्सोज का जो है आपको एग्जांपल देना है, एक ही देना है, बहुत सारे हैं, आप तो सीधा सीधा ग्लूकोज लिख देना, बाकी पूछ ले कि दो तीन एग्जांपल दो तो सारे एग्जांपल्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं, जिसमें ग्लूकोज है, मैनोज है, आपका आइडोज है, टेलोज है, एलोज है, अल्ट्रोज है और गैलेक्टोज है, मेनोज है, बहुत सारे हैं। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स हैं हिंदी और इंग्लिश मीडियम वाले। सिक्स जो क्वेश्चन है, write monomer of natural rubber. Natural rubber का आइसोप्रोपीन जो है मोनोमर होता है, ठीक है, ये हो गया इसका आंसर। सातवां, वन एग्जांपल ऑफ एंटीपायरेटिक, यानी एंटीपायरेटिक्स का एक उदाहरण देना है। तो एंटीपायरेटिक के बहुत सारे पैरासिटामोल है, एस्पिरिन है, तो दोनों आपको एग्जांपल दे देने हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन सेक्शन बी की बात करते हैं, differentiate between order and molecularity of reaction, इसके बीच में आपको अंतर बताना है। तो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक अणुओं की कुल संख्या को उसकी आणविकता कहते हैं, हिंदी में बता रहा हूं, तथा किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अणुओं को, अणुओं की संख्या जो है अभिक्रिया के वेग को निर्धारित करती है, वो अभिक्रिया की कोटि कहलाती है। आणविकता का मान अभिक्रिया की कोटि के बराबर या अधिक हो सकता है, परंतु कभी भी अभिक्रिया की जो कोटि है उसका मान आणविकता से अधिक नहीं हो सकता। और तीसरा हम अंतर लिख सकते हैं, जितने अंतर पूछे उतने बता सकते हो, बहुत सारे अंतर लिखती हैं मैंने। किसी भी अभिक्रिया की आणविकता का मान शून्य नहीं हो सकता, जबकि अभिक्रिया की कोटि का मान जो है शून्य हो सकता है, क्योंकि हम जीरो ऑर्डर रिएक्शन भी पढ़ते हैं। चौथा जो है इसमें आप बता सकते हैं अभिक्रिया की आणविकता की व्याख्या जो है क्रियाविधि द्वारा करते हैं, जबकि अभिक्रिया की कोटि की का मान जो है व्याख्या प्रयोगों द्वारा होता है। और यहाँ पे और भी लिख सकते हैं आप, आणविकता का मान जो है तीन से अधिक हो सकता है, परंतु अभिक्रिया की कोटि का मान अधिकतम तीन हो सकता है। और भी है छठा पॉइंट, आप इनको भी लिख सकते हैं। तो आपको दो तीन ही पॉइंट लिखने हैं यार, कितने नंबर का, सेक्शन बी में तीन नंबर का है तो तीन, तीन आप पॉइंट लिख सकते हैं, लेकिन आपको कौन सा याद रखना है ये आप इसमें से देख लीजिए। मैं तो कहूँगा आप सारे पढ़िए ताकि आप गलती से भी एक भी ना भूलें, और भूल भी गए तो भी आप तीन चार लिख सकते हो। नौवां question, what are lyophilic and lyophobic soils, और इस सॉल्स का जो है एग्जाम्पल भी देना है आपको। द्रव रागी और द्रव विरागी सॉल्स क्या होते हैं उदाहरण से, तो द्रव रागी सॉल्स जो होते हैं, द्रव रागी शब्द का अर्थ है द्रव को स्नेह करने वाले, यानी गोंद, रबड़ आदि पदार्थों को उचित द्रव में मिलाने पर सीधे प्राप्त होने वाले कोलोइडी सॉल द्रव्य रागी कोलाइड्स कहलाते हैं। और इस प्रकार के उदाहरण जो है गोंद है, जिलेटिन है, स्टार्च है, रबड़ है। और द्रव रागी यानी इसको द्रव विरोधी भी बोलते हैं। तो ये द्रव्यरागी शब्द का अर्थ होता है द्रव से घृणा करने वाला, यानी धातु एवं उनके सल्फाइड आदि पदार्थ केवल परिक्षेपण माध्यम में मिश्रित करने से कोलाइडी साल नहीं बनाते, इनके कोलाइड साल केवल विशेष विधियों द्वारा ही बनाए जा सकते हैं। ऐसे साल द्रव्यरागी सॉल कहलाते हैं या द्रव विरोधी सॉल कहलाते हैं। इस प्रकार के उदाहरण जो है गोल्ड है, सिल्वर है, हैं, और भी आपको A S two O three है, आपका F E hold O H का थ्राइस है, ये भी आप लिख सकते हो। इंग्लिश मीडियम के लिए मैंने यहाँ पे ये सॉल्यूशन लिखा है, आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट आप समझ चुके होगे, अब यहाँ से आप नोट कर सकते हो। उसके बाद में दसवां जो क्वेश्चन है, इसमें आपको तीन पॉइंट तीन जो नाम दे रखे हैं इनके आपको आई यू पी सी नेम जो है, I U P, I U PAC name के आधार पर इसको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों के नाम मैंने लिख दिए हैं। तो पहला नाम जो है आप यहाँ पे देख लोगे और दूसरा नाम जो है आपका टेट्राकार्बोनिल निकेल जो है जीरो, इसका आपका आ जाएगा K three C R C two O four और होल्ट, होल्ट थ्राइस हो जाएगा। और यहाँ पे पोटेशियम ट्राईऑक्सलाइट क्रोमेट थर्ड का जो है N I C O four हो जाएगा। तो इस तरह से चार तीनों के आंसर यहाँ पे लिखे गए हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें अरेंज करना है फॉलोइंग को, इनका इंक्रीजिंग ऑर्डर में जो कि बॉइलिंग पॉइंट के हिसाब से है और ये सॉल्युबिलिटी के हिसाब से इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो देखो आपका जो है पहला ये वाला है जो इसको अरेंज कर दिया हमने और दूसरा वाला है इसको भी अरेंज कर दिया, यानी कि दोनों अरेंज कर दिए हैं और नीचे जो है ए और बी लग करके हमने आंसर दे दिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आसानी से, ठीक है। इसमें कोई समझाने वाली बात तो है नहीं, आप सभी जानते हो कि कौन सी चीज़ क्या होगी, बस आपको समझना आना चाहिए। अगला जो है पार्ट डीएनए और आरएनए में अंतर बता दे अंतर बताने हैं तो डीएनए आरएनए में बहुत सारे अंतर है, आप कोई भी तीन चार अंतर जो है आपको बताने हैं। तीन अंतर बताने हैं तो तीन अंतर लिख दीजिए, चार अंतर लिखने हैं तो चार अंतर लिख दीजिए, आपके सामने है। कई वीडियोस में हमने इसकी बात करी है तो यहाँ पे कुछ बताने वाली कोई बात नहीं है, इसको पढ़ लेना, टेबुलर फॉर्म में है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे लिखे हैं, आपको जो याद रह सकता है वो याद कीजिए, उससे ज़्यादा ना पढ़ें क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है वो थोड़ा सा आपको घुमाने वाला है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम जो हैं वो आपके 24 तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं और समय भी आपका जो है अलग-अलग है। डेढ़ घंटे का पेपर अलग होगा और फिर डेढ़ घंटे में आपको एक साथ दोनों पेपर नहीं मिलेंगे। आपका जो अब एक समस्या आपके सामने है कि एक साथ में दोनों पेपर नहीं मिलेंगे। पहले आपको डेढ़ घंटे में ओ एम आर सीट पे क्वेश्चंस करने हैं और जो आप क्वेश्चंस पेपर हैं आपके वो हमारा जो है व्हाट्सएप नंबर है, आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे चल रहा है, ये रिबन चल रही है, इस पे व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आप सेंड करेंगे तो उनके सॉल्यूशंस दे दिए जाएंगे फिर, ताकि आप अपने ओ, आपने क्या एग्जाम में लिखा है उसके आंसर्स को मैच कर सकें, ठीक है। तो आप उन क्वेश्चंस को हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भेज सकते हैं। आप अपने जो आपके स्कूल द्वारा जो असाइनमेंट दिए जा रहे हैं उनको भी हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे भेज सकते हैं ताकि हम आपके सॉल्यूशंस करा सकें। तो रिबन पे जो है व्हाट्सएप नंबर है आप उनको भेज सकते हैं। बिल्कुल साफ-साफ फ़ोटो और पीडीएफ बना के भेजेंगे तो सबसे बेस्ट है, और पीडीएफ फॉर्म में ही भेजें मैक्सिमम, क्योंकि फ़ोटो को हमारे पास इतने मैसेज आते हैं कि फ़ोटो आगे पीछे हो जाता है, आपका मैसेज आया फिर किसी और का आया फिर किसी और का आया, तो बहुत सारे मैसेज आते रहते हैं, तो आपके फ़ोटो जो है ऊपर नीचे हो जाएंगे और ये तकलीफ़ हो जाती है, फिर हम उस पेपर को सॉल्व नहीं कर पाते, कहाँ से जाके सर्च करें कि कौन सा पेज नंबर था किसका। तो पीडीएफ बना के भेजोगे तो पीडीएफ में आसानी होता है कि आपका पूरा फाइल एक ही होता है। ये हो गया। आप डीएनए आरएनए में इंग्लिश मीडियम वाले आंसर, आंसर यहाँ से लिख सकते हैं।
थर्टीन नंबर जो क्वेश्चन है, एक्सप्लेन विद एग्जाम्पल, एडिशन करना है, एडिशनल पॉलीमराइजेशन आपको बताना है और कंडीशन पॉलीमराइजेशन बताना है, योगात्मक और संघनन दोनों को बताना है। तो योगात्मक और संघनन दोनों के बारे में मैंने यहाँ लिखा, जब बहुलन की क्रिया में छोटे छोटे अणु मिलकर बहुलकों का निर्माण कर लेते हैं, परंतु अन्य छोटे अणु जैसे H C L, C two H five O H आदि बाहर नहीं निकलते, तो इस क्रिया को योगात्मक कहते हैं। और दूसरे में जो है ये सारे के सारे जो ये चीज़ें ना बाहर निकल जाते हैं तो उसको संघनन बहुलक कहते हैं, ठीक है। ये इस तरह से हो गया। और उसके बाद में आप जो है उदाहरण के लिए इतने सारे उदाहरण जो है इनमें से कोई सा भी जो लिख सकते हैं। उदाहरण के लिए जो है आपका C three H six N जो है प्रोपिनोन सॉरी पॉलीप्रोपीन से जो है सी पॉलीप्रोपीन जो है ये वाला, ये सी थ्री एच सिक्स यानी प्रोपेन से बनता है। और जो आपका C two H four N जो है ये वाला, ये आपका पॉलीथीन जो होता है हमारा, ये पॉलीथीन जो है C two H four ethene से बनता है। तो इस तरह से हम एग्जाम्पल दे सकते हैं। इसी तरह से बी पार्ट को भी हमने यहाँ पे समझाया और मैंने आपको डेफिनेशन भी समझा दी, जिसमें ये निकल जाते हैं आपके, उनको जो है हम संघनन बहुलन बोलते हैं। यहाँ पर जो है इंग्लिश में भी मैंने लिखा है इंग्लिश मीडियम के लिए, और एग्जाम्पल साथ में लिखा गया है, एग्जाम्पल को ज़रूर लिखें ताकि आपके नंबर ना कट पाएँ। यहाँ पर भी इंग्लिश मीडियम के लिए कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन है। चौदह नंबर जो क्वेश्चन है, टिप्पणी लिखनी है एंटीसिड और डिसइंफेक्टेंट पे। तो देखिए याद करिए कि एंटासिड्स पे और इन सभी पे प्रति अम्लों पे आपका सेट नंबर वन में भी आपसे पूछा गया था, तो उनको भी सॉल्व कराया था। तो यहाँ पर भी फिर से वापस लिख दिया वही चीज़, और उन चीज़ों को फिर आपसे आपको जो अच्छा लगता है ना उनको याद करिए, जैसे अच्छा लगता है। मैं तो हर वीडियो में थोड़ा सा आपको जो है आंसर को ईजी करके देने की कोशिश करता हूँ ताकि आप लोगों को आसानी से याद हो। जैसे प्रति अम्ल जो है दवाओं का वर्ग है जो पेट में अम्ल को बेअसर बेअसर करता है। इसमें aluminium, calcium, magnesium, sodium carbonate जैसे तत्व होते हैं जो पेट के अम्ल का मुकाबला करने के लिए क्षार के रूप में कार्य करते हैं और इसके पीएच को अधिक उदासीन बनाते हैं। एंटासिड वास्तव में क्षारीय आयन होते हैं जो पेट के गैस्ट्रिक अम्ल को सीधे बेअसर करते हैं। एंटासिड के उदाहरणों में आप कुछ भी बता सकते हैं, बहुत सारे उदाहरण हैं, आप दे सकते हैं। इसी तरह से आपका जो बीज संक्रामक यानी कि जो आपका डिसइंफेक्टेंट है उसका जो है आप सॉल्यूशन यहाँ पे दे सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे दिया गया है और उसके जो आप एग्जाम्पल देना चाहते हैं तो एग्जाम्पल्स में आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए गए हैं और इसके बाद में इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर सॉल्यूशन विद एग्जाम्पल है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो आपका बी पार्ट है डिसइंफेक्टेंट का, तो यहाँ पर भी उसका सॉल्यूशन और एग्जाम्पल दिया गया है। तो जो चीज़ें बताई जा रही हैं आपको अच्छी तरह से पता है डिसइंफेक्टेंट क्या होते हैं। ये सैनिटाइजर से ज़्यादा संक्रामक होते हैं, मतलब अटैकिंग होते हैं, और ये क्या करते हैं आपके जो है सरफेसेस को क्या करते हैं, जहाँ पर आ, कुछ सूक्ष्म जीव होंगे सरफेसेस पे उनको निष्क्रिय या फिर ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये आंसर हो गया। सेक्शन सी में आ चुके हैं। सेक्शन सी में देखिए experiment number one two three four दे रखा है। यहाँ पे ए जो है बी दे रखा है, यानी कि यहाँ पे दे रखा है कि रे reaction between A and B first order with respect to A and zero order with respect to B, यानी कि बी वाला जीरो ऑर्डर है, आपका ए वाला फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, और इनिशियल रेट पर मोल पर लीटर पर मिनट आपको दे रखा है रेट, ठीक है। तो किसी का रेट दे रखा है, किसी का रेट पूछा है, किसी का आपका जो है फर्स्ट ऑर्डर पूछा है, ठीक है। तो आपको ये सब आंसर्स जो है देने हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, पहले एक्सपेरिमेंट से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो चलिए पहला जो है आपका ये वाला प्रयोग है और इसमें हम देखते हैं, देखिए दी गई अभिक्रिया ए के लिए प्रथम कोटि और बी के लिए शून्य है, और यहाँ पे इंग्लिश में भी मैंने लिख दिया ये चीज़। इसके बाद में तो देखिए, तो अभिक्रिया की दर क्या होगी, तो सो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, रेट होता है के, आपको जब पता है कि ये फर्स्ट ऑर्डर का है तो इसका पावर एक हो गया, और जो जीरो ऑर्डर का है उसका पावर जीरो हो गया, और जीरो की पावर जब किसी चीज़ की होती है तो ये हो जाता है वन, यानी कि वन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास बचा क्या, ये वाला ही। तो हमारे पास रेट जो आया वो आया के ए, ठीक है, ये समझ में आ गया। अब एक्सपेरिमेंट नंबर वन की बात करें तो हमारे को क्या दे रखा है, इस प्रयोग में हमारे को रेट दे रखी है, के दे रखा है, तो हमारे पास ए की वैल्यू जो है हम निकालेंगे, के की वैल्यू निकालेंगे, इसमें के की वैल्यू नहीं है, ठीक है ना, इसमें के की वैल्यू नहीं है, इसमें ए बी और आर दे रखा है, तो इसमें के की वैल्यू निकाल लेंगे, जिसमें जो पूछा है उसमें बता देंगे, ठीक है। इसमें आपको के की वैल्यू नहीं पूछी है, इसमें के की वैल्यू नहीं दी, हम के निकाल देंगे, इसमें आपका ए निकाल देंगे, इसमें आपका ये आर निकाल देंगे, इसमें फिर से ए निकाल देंगे। तो चलिए देखते हैं। तो हमारा फॉर्मूला तो आपको समझ में आ गया कि ये फॉर्मूला ये बना क्योंकि एक फर्स्ट ऑर्डर है और एक जीरो ऑर्डर है, और जीरो की पावर अगर किसी चीज़ की होती है तो उसकी वैल्यू वन हो जाती है, अगर वन है तो इसको आप लिखोगे तो क्या लिखोगे, बी को तो वन लिख दोगे तो वन की वैल्यू मल्टीप्लाई करोगे तो वही रह जाता है, तो सेम आ गया के ए। और आपका एक्सपेरिमेंट नंबर वन में आपको दे रखा है रेट, आर दे रखा है two point zero into ten to power minus two, यहाँ पे दे रखा है, ठीक है, पहले का। तो सभी चीज़ें ऊपर दे रखी हैं, बस हम नीचे पुट करते जाएंगे फॉर्मूले में। तो यह फॉर्मूला हमारा ये वाला छोटा सा, इस फॉर्मूले में हम आर की वैल्यू पुट, पुट कर रहे हैं, के की वैल्यू हमारे पास नहीं है तो हम के की वैल्यू निकालने के लिए ए की वैल्यू हमें इक्वेशन ऊपर टेबल में दे रखी है, वहाँ से हम टेबल में से ए की वैल्यू रखेंगे, के की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे तो हमारे के की वैल्यू आ जाएगी जीरो पॉइंट टू पर मिनट, ठीक है। तो ये हमारे पास ये आ गया आंसर। अब ये के की वैल्यू आ गई, अब इस के की वैल्यू को कई जगह यूज़ कर लेंगे हम, ठीक है। तो के की वैल्यू आ गई। एक्सपेरिमेंट नंबर टू में फिर से रेट का फॉर्मूला हमें पता है कि के ए है, रेट हमें उसका दे रखा है ये वाला, ठीक है, और के अभी अभी हमने निकाला था, ठीक है ना, के हमने अभी अभी निकाला था, हमसे पूछा है इसमें ए, ए की जगह खाली है तो हम ए निकालेंगे इसमें। तो हमें क्या करना है कि ए को छोड़ करके बाकी सारी वैल्यू जो अभी के का वैल्यू हमने निकाला था ना ये, इसको हम रखेंगे के की जगह, तो के की जगह हमने ये रख दिया, ए का वैल्यू हमें निकालना है। अब हमारे पास आर की वैल्यू पता ही थी, आर की वैल्यू टेबल में दे रखी है, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, इसके अपॉन में ये आ जाएगा, इसको निकालेंगे तो ए की वैल्यू जो है zero point two mole per litre आ जाएगी। तो ये हमारा आंसर हो गया। अब रेट एक्सपेरिमेंट नंबर थर्ड में रेट बराबर वही है, फिर से फॉर्मूला वही है, हमारे को रेट जो है नहीं दी गई है इसमें। आप देखोगे थर्ड वाले एक्सपेरिमेंट में रेट पूछ रहा है तो रेट निकाल देंगे, यानी कि आर की वैल्यू निकालनी है थर्ड एक्सपेरिमेंट में। तो रेट के फाइंड आउट करने के लिए के की वैल्यू हमने निकाली थी, वो ये रही। ए की वैल्यू अभी अभी हमने देखी कि इसमें, इस रिएक्शन में ए की वैल्यू अलग है। यहाँ पर आइए, ए की वैल्यू देखिए, इसमें 0.4 दे रखा है तो इस ए की वैल्यू को लेंगे। तो यहाँ पर जो है हम ए की वैल्यू को डाल देते हैं 0.4 और इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.08 मोल पर लीटर पर मिनट जो है इसकी वैल्यू आ जाएगी आर की, ठीक है। तो ये रेट यहाँ से थर्ड एक्सपेरिमेंट, फोर एक्सपेरिमेंट जो है इसमें क्या आ जाएगा, तो रेट जो है आपका वही फॉर्मूला, हमारे को क्या दे रखा है, रेट दे रखा है, ए पूछा है उसने और हमारे को के की वैल्यू ऑलरेडी पता है क्योंकि हमने के ऑलरेडी निकाल रखा है, तो के की वैल्यू पर पुट करेंगे 0.2, ठीक है, और ए की वैल्यू हमें निकालनी है, वही सेम 0.2 मोल पर सेक पर लीटर जो है इसका आंसर आ जाएगा। तो इन सभी वैल्यूज़ को टेबल में भर देंगे, तो बाकी आप टेबल में भर लेना। यहाँ पे जो टेबल में जगह पूछिए, ठीक है, भरना है भरो, नहीं भरना है तो आप डायरेक्ट इसको निकाल सकते हो, भरने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट लिख दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये सारे आंसर हो गए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है write monomers of the following polymer. आपको राइट करना है, केवल क्या है, निम्नलिखित बहुलकों के एक लकों के नाम लिखने हैं। तो यहाँ पर देखिए बुना एस एन और डेक्रोन और बैकलाइट और नियोप्रीन, पांचों के मैंने यहाँ पे नाम लिख दिए हैं, ठीक है। इसमें बुना एस में वन थ्री ब्यूटाडाइन एंड स्टाइरीन होता है, ठीक है, स्ट्रा स्टा स्टाइरीन होता है। और इसके बाद में बुना एस में जो है वन थ्री ब्यूटाडीन और आपका जो है वो हो जाएगा एक्रिलोनिट्राइल, ठीक है, नाइट्राइल। और उसके बाद में आपका जो है डेक्रोन में जो है यहाँ पे एथिलीन ग्लाइकोल हो जाएगा और आपका टेरेपैथिक एसिड हो जाएगा। और बेकेलाइट में आपका फिनोल और फॉर्मेल्डिहाइड है और नियोप्रीन में आपका क्लोरोप्रीन है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसको हिंदी में भी मैंने लिखा है, आप हिंदी वाले स्टूडेंट यहाँ से नोट कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है सेवनटीन नंबर, यहाँ पे ड्रॉ करने हैं इन सभी के स्ट्रक्चर। आपके सेट वन में भी बहुत सारे ड्रॉ करवाए थे स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर याद करते जाना, प्रैक्टिस करते रहना, नहीं तो बाद में हवा भी नहीं लगेगी स्ट्रक्चर कहाँ गया, ठीक है। एग्जाम के लिए अभी से तैयारी नहीं कर रहे हो, हर चीज़ जो दी जा रही है पढ़ो पढ़ो पढ़ो, कितनी बार बोला जा रहा है पढ़ो, पढ़ना है आपको ही पढ़ना है, एग्जाम देना है आपको ही देना है, पास होना है आपको ही होना है। तो क्यों नहीं आप पढ़ना शुरू करते प्रभु? अभी तो आपके पास गिने चुने केवल मात्र 25 दिन बचे हुए हैं, इस महीने को भूल जाओ तो 25 तारीख से तो आपके एग्जाम ही 24 तारीख से शुरू है, तो अगले महीने से आप इस महीने में तो कुछ भी नहीं है। और सही सॉल्यूशंस हर जगह नहीं मिलेंगे आपको, सही सॉल्यूशंस भी देखिए, हर कोई हर सब्जेक्ट का नॉलेज नहीं रखता, बट हम, हमारा तो बहुत पास्ट एक्सपीरियंस, वास्ट एक्सपीरियंस है, तो हम लोग हर सब्जेक्ट को सॉल्व करते हैं, आर्ट्स कॉमर्स साइंस एवरीथिंग को सॉल्व करते हैं और एवरीथिंग को आपको बताते हैं। आपने देखा भी होगा और सब चीज़ें हम सही बताते हैं। तो यहाँ पे H two H two S O S two O seven का जो है आपको स्ट्रक्चर बनाना है, तो वो स्ट्रक्चर ये होगा।
F E X C F E four का स्ट्रक्चर जो आपको बनाना है तो ये हो जाएगा, ठीक है। और सी एल एफ थ्री का जो है स्ट्रक्चर आपको ये बनाना है। इसके बाद में आपका I F seven का स्ट्रक्चर जो है इस तरह का बनेगा। और इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर बचा वो बचा आपका H C L O three, तो यहाँ पर जो है H C O L three का यहाँ पर बच गया, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा आ, सारे स्ट्रक्चर्स हो गए। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका one two three four five six seven, ठीक है, सेवन है तो यहाँ पे भी आपका सेवन है, आई एक है तो आई एक है, तो इसको ध्यान रखना है। इसके बाद में आता है आपका एच वी जेड रिएक्शन और एस्टेरिफिकेशन और क्लेमसन रिडक्शन, ये जो है हमें बताने हैं। तीनों के बारे में मैंने लिख दिया है, कौन सी बहुत आसान शब्दों में लिखा है भैया, कहीं भी नहीं मिलेगा आपको इस इस टाइप के आंसर्स। देखो, कार्बोक्सिलिक अम्लों की फास्फोरस की उपस्थिति में क्लोरीन या ब्रोमीन की अभिक्रिया अल्फा हेलोजनीकृत अम्ल प्राप्त अम्ल प्राप्त होते हैं। यह अभिक्रिया हेल वोलार्ड जेलेंस्की अभिक्रिया कहलाती है, यानी एच वी जेड रिएक्शन कहलाती है, ठीक है। यहाँ पर इंग्लिश में हिंदी में लिखा है और इसका जो है इस तरह से आप लिखना चाहें तो ये लिख सकते हैं, अगर आप वो रिएक्शन नहीं लिखना चाहते तो आप ये लिख सकते हैं। क्लियर, that is clear. ये दोनों ही एग्जाम्पल आपको मैंने दिए हैं अलग से। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। आप चाहें तो इस फॉर्म में लिखें, चाहें तो इस फॉर्म में लिखें। बी वाला एस्टीकरण, एस्टीकरण जो है ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में किसी अल्कोहल को एक कार्बोक्सिलिक अम्ल के साथ गर्म करके ईस्टर प्राप्त किया जाता है, एस्टीकरण कहलाता है। अथवा आप कह सकते हैं एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में अल्कोहल और कार्बनिक अम्लों के बीच अभिक्रिया के फलस्वरूप एस्टर बनाने की क्रिया एस्टीकरण कहलाती है। तो आप दोनों में से कोई भी डेफिनेशन जो आपको आसानी से याद हो जाती है उसको याद करें, या तो ये वाली डेफिनेशन याद करें या फिर ये वाली डेफिनेशन याद करें। उदाहरण के लिए हमने दे दिया है यहाँ पे और एग्जाम्पल के थ्रू आपको रिएक्शन समझा दिया है, सभी के नाम लिखे हुए आप आराम से देख सकते हैं। इसके बाद में जो है नेक्स्ट इसी का एस्टेरिफिकेशन का जो है इंग्लिश मीडियम के लिए सॉल्यूशन भी दिया है भैया, क्यों चिंता कर रहे हो। तो यहाँ पे जो है वही चीज़ आपको समझाई है जो ऊपर मैंने पढ़ के बताई, वही चीज़ यहाँ पे लिखी है मैंने तरीके से, और उसके बाद में आप जो है एग्जाम्पल के थ्रू ये दे सकते हो, ठीक है। चाहे तो आप एग्जाम्पल यहाँ से लिखो, चाहे तो आप एग्जाम्पल ऊपर से लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आपकी मर्जी है, जैसा मर्जी वैसा करो। सॉरी ऊपर वाला तो उसका है एस्टीकरण का, यहाँ पर ये वाला एग्जाम्पल भी आप लिख सकते हो। तो आप ये लिखो नीचे वाला या ऊपर वाला ये वाला लिखो, आपकी मर्जी है, आपको जो सही लगता है वो कीजिए। आपके लिए तो ऑप्शंस मैं दे देता हूँ। सी ऑप्शन जो है आपका, इसमें पूछा क्या गया है कि इसमें क्लेमसन रिडक्शन क्या होता है। तो यह कार्बनिक यौगिक को एल्केन में अपचयित कर देता है और इस क्रिया में सी ओ और एच सी एच टू समूह में बदल जाता है, जिसमें जिंक अमलगम और सांद्र एच सी एल उत्प्रेरक का काम करते हैं। वही चीज़ मैंने यहाँ पे आपको समझाई है, बहुत हाईलाइटेड डेफिनेशन लिखी है, कोई नंबर नहीं काट सकता। यहाँ पे जो है ये इसका फॉर्मूला होता है और यहाँ पर जो है एक रिएक्शन मैंने दी है आपको, इस तरह का रिएक्शन भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। ये जिंक और आपका जो है एच की उपस्थिति में करते हैं। तो क्लेमसन रिडक्शन जो है इस तरह का होगा। अगला जो पार्ट है उसकी बात करते हैं। उन्नीस नंबर कंप्लीट करना है रिएक्शंस को। ये सारे रिएक्शंस जो हैं भारी भारी रिएक्शंस हैं आपके यार, ठीक है। तो ये पांचों रिएक्शंस को देख लेते हैं। चलिए पहले रिएक्शन से स्टार्ट करते हैं। पहला रिएक्शन जो है एनिलीन को हम C H three C H C L three plus K O H alcoholic है आपका, यहाँ पे दिया गया है अल्कोहलिक है, ठीक है, ये रहा अल्कोहलिक है। तो यहाँ पर जो है इसको जब हम हीट करते हैं और कार्बन रिएक्शन बनता है तो ये आपका इस तरह से फिनाइल आइसोसाइनाइड बनाता है। तो ये चीज़ है ऑफेंसिव स्मेल होती है इसकी, है ना, बहुत गंदी ऑफेंसिव स्मेल होती है, खतरनाक वाली। तो यहाँ पर जो है ये पहला रिएक्शन आपको समझ में आ गया, यहाँ से सीधे जाना है और ये जो आपका हीट के थ्रू आपका फिर से आपका जो है पूरा का पूरा ये रिएक्शन बनेगी। अगला जो है सेकंड पार्ट, इसमें पूछा गया है आपका H two S O four concentrated है, ये आपका फिर से एनिलीन के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या देगा ये देखना है। तो यहाँ पर जो है आपका H two S O four aniline के साथ रिएक्ट करा रहे हैं तो हमारा एनिलीनियम हाइड्रोजन सल्फेट जो है बना रहा है और फिर इसको फोर फाइव सेवन से फोर सेवन थ्री केल्विन पर गर्म करके सल्फोनिलिक एसिड और ज्विटर आयरन बनाता है। तो ये पूरी रिएक्शन आपको लिखनी है, ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे ख़त्म कर दो, आगे भी आपको ये रिएक्शन देनी होगी, कंप्लीट रिएक्शन लिखनी पड़ेगी, ठीक है। अगला जो है नेक्स्ट थर्ड वाला, थर्ड वाले में फिर से आपका एनिलीन है, उसको बी are to के साथ में एक्वस के साथ में रिएक्ट करा रहे हैं और यहाँ पर जो है टू फोर सिक्स ट्राइब्रो ब्रोमो एनिलीन बनता है, ठीक है। तो इसका ये इक्वेशन होता है, आप देख लीजिए। इसके बाद में चौथा जो पार्ट है इसमें एनिलीन और एसिटिल एल्डिहाइड से जब हम रिएक्ट कराएंगे इसको तो हमारा जो है ये एसीटेनाइल्ड बनेगा, जो कि ये रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। तो हमारा ये आंसर हो गया। अगले पार्ट की तरफ बात करते हैं। इसका जो नेक्स्ट पार्ट है यहाँ पर आपका बेंजिल, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड जो है इसको एथेनॉल से रिडक्शन कराएंगे तो बेंजीन और एथेनॉल देगा, बाकी N to निकलेगा और HCl निकलेगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है बहुत ध्यान से। कई लोग ये रिएक्शंस गलत कराते हैं तो रिएक्शंस पे बहुत विशेष ध्यान रखना है भैया आपको, ठीक है। तो ये आपके पांच रिएक्शंस थे जो मैंने आपको दिखाए और पांचों के पांचों सॉल्यूशंस आप देख चुके हैं। हर सॉल्यूशन बारीकी से और समझदारी से करिए, समझ के करिए, अच्छे से करिए और साफ़ सुथरा हम हमारा सॉल्यूशन जो है आप देखते हैं। हर वीडियो में आपको रिटर्न जो है बहुत कम मिलता है। रिटर्न इसलिए करना पड़ता है कि उसमें टाइपिंग में ज़्यादा टाइम लगेगा तो उसको जो है रिटर्न में कर देते हैं। बाकी जो चीज़ें मैक्सिमम हमारे पास अवेलेबल है उनको डायरेक्ट दे दिया जाता है। तो अभी तक आपने लाइक ज़रूर कर दिया होगा, शेयर कर दिया होगा अपने दोस्तों के साथ, कमेंट कर दीजिए, सभी दोस्तों को इकट्ठा करिए, बोलिए, मैसेज करिए, व्हाट्सएप करिए, ग्रुप में शेयर करिए और बोलिए कि भैया कमेंट कर दो इस पर, आपका कौन सा सब्जेक्ट दूसरा सब्जेक्ट सॉल्व करना है, फटाफट जितने कमेंट आएंगे फटाफट सॉल्व कर दिए जाएंगे। मैक्सिमम शेयर, मैक्सिमम कमेंट और से आपके जो पांचों शॉर्ट फटाफट, अगर आप पाँच दिन में चाहते हैं तो पाँच दिन में सारे सेट सॉल्व करवा दिए जाएंगे, लेकिन उसके लिए कमेंट करवाइए, कमेंट करिए। हमारे को पता होना चाहिए कि स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि मेरे पास पूरे हिंदुस्तान से सबसे ज़्यादा कमेंट आपके बोर्ड से कम आ रहे हैं, बाकी सभी जगह से मेरे पास राजस्थान चिल्लाए बैठा है कि सर हमारा नहीं करवा रहे हो, यूपी वाले अलग हाथ पैर उठा के खड़े हैं कि सर हमारा भी नहीं करवा रहे हो। इस तरह से आप थोड़ा सा समझिए कि मैं अगर आप लोगों का करवा रहा हूँ तो आपसे रिक्वेस्ट भी है और सजेशन भी है, कमेंट करते रहिए और बढ़ते रहिए, ठीक है। समय आपके पास नहीं है, आपको पूरा चीज़ जो मैं बता दूंगा और लास्ट में फाइनल एग्ज़ाम के टाइम से पहले आपको चुनिंदा क्वेश्चन की एक सीरीज़ दी जाएगी ताकि आप लोगों से एक भी मिस्टेक ना हो और आप अच्छा एग्ज़ाम में जो है रिजल्ट बना पाएँ। तो आशा करता हूँ आप जो है Term-1 के जो पेपर सॉल्व करवाए थे उनको पढ़ लिया होगा। Term-2 के हम सॉल्व करवा रहे हैं, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, वहाँ से देख लीजिए। Thank you very much, have a good day.